तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 17 में हमसे क्या पूछा गया है। A bus increases its speed from 20 kilometre per hour to 50 kilometre per hour in 10 seconds, its acceleration is. तो जो यहाँ पे बस की स्पीड है वो इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पे कितनी थी, 20 किलोमीटर पर आवर थी, और आफ्टर 10 सेकंड इसकी जो यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी है वो हमें यहाँ पे कितनी गिवन है, 50 किलोमीटर पर आवर। तो हमें यहाँ पे क्या फाइंड आउट करना है, हमें यहाँ पे एक्सेलरेशन फाइंड आउट करना है। तो करते हैं यहाँ पे सॉल्व और देखते हैं हमें यहाँ पे क्या क्या गिवन है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी गिवन है जिसको हम यहाँ पे यू से डिनोट करते हैं। तो यू हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 20 किलोमीटर पर आवर। तो जो यहाँ पे किलोमीटर पर आवर है इसको हमें यहाँ पे मीटर पर सेकंड में चेंज करना पड़ेगा। तो 1 किलोमीटर में हमारा यहाँ पे क्या होता है, 1000 मीटर होता है, एंड 1 आवर में हमारा यहाँ पे कितना होता है, 3600 सेकेंड होता है। अगर मैं यहाँ पे इन दोनों को डिवाइड करूँगा तो ये हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा, 0 से 0 कैंसिल आउट एंड 2 5 जा 10 एंड यहाँ पे क्या हो जाएगा, 2 18 जा 36। तो एक्चुअली में ये हमारे यहाँ पे कितना आ रहा है, फाइव बाई एटीन आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये हमारा यहाँ पे क्या होगा, मीटर पर सेकंड में चेंज हो जाएगा। तो 20 मल्टीप्लाई फाइव बाई एटीन, 2 9 जा एटीन एंड 2 10 जा ट्वेंटी, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, फिफ्टी बाई नाइन। डिवाइड करने पे यहाँ पे कितना आ जाएगा, नाइन फाइव जा यहाँ पे कितना होता है, फोर्टी फाइव होता है, एंड पॉइंट लगाने के बाद यहाँ पे जीरो ले सकते हैं एंड नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव। तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, five point five metre per second आ जाएगा। अब देखते हैं यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी हमें यहाँ पे क्या गिवन है, तो v equal to हमें यहाँ पे गिवन है 50 किलोमीटर पर आवर। सेम हम यहाँ पे फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करके इसको भी मीटर पर सेकंड में चेंज कर देंगे। तो 50 मल्टीप्लाई फाइव बाई एटीन, 2 9 जा एटीन एंड यहाँ पे कितना आ जाएगा 25। 25 को 5 से करेंगे तो 125 अपॉन 9। तो डिवाइड करने पे देखते हैं यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ पे आ जाएगा नाइन वन जा नाइन एंड यहाँ पे कितना आ गया हमारा 35। तो यहाँ पे आ जाएगा नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, पॉइंट लगा के जीरो ले सकते हैं एंड यहाँ पे 80 हो जाएगा एंड नाइन एट जा सेवेंटी टू, तो thirteen point eight metre per second. तो ये हमारे यहाँ पे अप्रॉक्स में आएगा। अब हमें यहाँ पे टाइम कितना गिवन है, 10 सेकेंड, तो टी इक्वल टू यहाँ पे लिख सकते हैं 10 सेकेंड हमें यहाँ पे गिवन है। तो अब हम यहाँ पे एक्सेलरेशन निकालने के लिए कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ using, using first equation of motion, using first equation of motion. और इसका फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, v equal to U plus A T होता है। तो फाइनल वेलोसिटी हमें यहाँ पे कितनी गिवन है, 13.8, और इनिशियल हमें यहाँ पे कितनी गिवन है, 5.5, और यहाँ पे एक्सेलरेशन तो हमें निकालना है, टाइम हमें यहाँ पे गिवन है 10 सेकेंड। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, टेन ए हो जाएगा। इसको यहाँ पे फर्दर सॉल्व करेंगे तो 13.8 माइनस का 5.5 इक्वल टू टेन ए। तो 5.5 अगर मैं लेफ्ट साइड ले जाऊँगा तो हमें यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो देखते हैं सब्ट्रैक्ट करने पे यहाँ पे कितना आएगा, 8 में से 5 गई यहाँ पे 3 बचा एंड 13 में से 5 गई 8, तो ये हमारा आ जाएगा 8.3 इक्वल टू टेन ए। और ए हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा, 8.3 डिवाइडेड बाय 10। पॉइंट हटाने के लिए मैं यहाँ पे ऊपर नीचे 10 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो ये हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा, एट्टी थ्री अपॉन हंड्रेड, और 83 को 100 से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, 0.83 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, क्योंकि हम यहाँ पे क्या निकाल रहे थे, एक्सेलरेशन निकाल रहे थे। तो अगर मैं यहाँ पे सिंपल 100 से डिवाइड करूँगा तो हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो डिजिट के बाद पॉइंट लग जाएगा, क्योंकि यहाँ पे दो जीरो आ रहे हैं। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, 0.83 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो होप आपको ये वाले क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।